नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। हकीकत कहो तो उन्हें ख्वाब लगता है, शिकवा करो तो उन्हें मजाक लगता है। कितनी शिद्दत से हम उन्हें याद करते हैं और एक वो है जिन्हें ये सब मजाक लगता है। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या बात करें इस दुनिया की, हर शख्स के अपने अफसाने हैं। जो सामने है उसे लोग बुरा कहते हैं और जिसे देखा नहीं उसे सब खुदा कहते हैं। एक बात सीखी है रंगों से, अगर निखरना है तो बिखरना जरूरी है। आपको भी अगर निखरना है तो पहले मुसीबतों का डटकर सामना करो और मुसीबत को ये बताओ कि मैं तुमसे बड़ा हूं, तुम नहीं। बेचैन दिल को और बेचैन ना कर, इश्क करना है तो कर, एहसान ना कर। अच्छी किताबें और अच्छे लोग तुरंत समझ में नहीं आते, उन्हें पढ़ना पड़ता है। जिंदगी बदलने के लिए लड़ना पड़ता है और इसे आसान करने के लिए इसे समझना पड़ता है। आप लोगों को भी अपनी जिंदगी के साथ लड़कर इसे बदलना चाहिए और कुछ अलग करना चाहिए। बाप अमीर हो या गरीब हो, औलाद के लिए एक बाप बादशाह होता है।
सबसे पहले बात कर लेते हैं आज के लकी कलर के बारे में, तो वो रहेगा ऑरेंज और भाग्यशाली अंक रहने वाला है आज के दिन आपके लिए नंबर सात। तो आज का जो दिन है आपके लिए मिला जुला साबित हो सकता है। कुछ मामलों में आपके लिए जो है सफलता और कुछ में असफलता दिख सकती है, बल्कि मिला जुला वही रहेगा। तो कोई अपना ही आपको बातों में आज उलझा कर भी आपका फायदा उठा सकता है। याद रखिए वो अपना होगा, इसलिए आपको जो है अपनों पर ज़्यादा विश्वास नहीं करना है। अपना काम ईमानदारी से करते रहिए, आपको किसी भी बात से जो है विचलित होने की कोई ज़रूरत नहीं है और ना ही कोई भी टेंशन मत लीजिएगा। परिस्थितियों का समय के साथ साथ आपको सोल्यूशन मिलता चला जाएगा। जितना उसके लिए आप परेशान होंगे उतने ही आप जो है अपने लिए कष्ट और बाधाएं उत्पन्न कर लेंगे। बेहतर यही होगा कि सब कुछ भगवान पर छोड़ दीजिए और अपना कर्म करते रहिए। निश्चित रूप से सफलता भी आपको मिलेगी और हर तरह की मुश्किल भी भगवान आपकी दूर करेंगे। आज लाभदायक संपर्क भी सूत्र बन सकते हैं, यानी कि वो कॉन्टेक्ट्स बनेंगे जिनसे आपको फायदा है। दूसरों की समस्याओं को समझने में आपकी इम्पोर्टेंट भूमिका बनी रहेगी और प्रतिष्ठा भी बनी रहेगी। आज आप कई तरह की गतिविधियों में व्यस्त रहेंगे, यानी कि आप कोई कोई भी काम कर सकते हैं, एक्स्ट्रा वर्क जिसमें आप बिजी रहेंगे। घर पे लेडीज़ भी इसी तरीके से घर में जो है घर के काम के अलावा किसी काम में बिजी रहती नजर आएंगी। बच्चे भी एक्स्ट्रा वर्क करेंगे, लेकिन हाँ खर्चों पर काबू रखने की ज़रूरत पड़ेगी और ज़मीन वाहन संबंधी खरीदारी को लेकर लोन लेना पड़ सकता है। लेकिन चिंता मत कीजिए, ये आपकी संपत्ति और समृद्धि में बढ़ोतरी का कारण बन सकता है आने वाले दिनों में।
इसके साथ ही आज का दिन बहुत ही बढ़िया भी कह रहे हैं सितारे आपके। अगर कोई आज फैसला लेना है तो वो भी ले सकते हैं। पर्सनल लाइफ और कार्य क्षेत्र में उन्नति के अवसर मिलने वाले हैं। नौकरी की जो तलाश कर रहे हैं तो आज उनको सफलता मिलने के पूरे पूरे संकेत हैं, लेकिन स्थिरता आने में थोड़ा समय लगेगा। यानी कि अभी जो है माहौल, अगर आपको जॉब मिल जाती है तो उसमें जो है आपको उतार चढ़ाव लगा रहेगा। कभी-कभी आपको लगेगा कि जॉब जो है अच्छी है, नहीं भी अच्छी है, तो ऐसी जो है चीज़ बनी रहेगी, लेकिन इसको बैलेंस होने में भी टाइम लगेगा, तो आप उसको इंतज़ार करें तो बेटर है। आज अगर कोई प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं तो संसाधन की कोई कमी नहीं रहेगी। एक समय में एक ही काम करें, पूरे फोकस के साथ करें, जल्द ही आपको सफलता आपके हाथ लगेगी। और हाँ, आज धन लाभ के योग स्पेशली बन रहे हैं। आज ग्रहों की स्थिति आपके भाग्य वृद्धि का रास्ता प्रबल कर रही है, मजबूत कर रही है। आपके जो पुराने रुके हुए काम थे उनके पूरे होने का अब समय है, उन पर आप ध्यान केंद्रित करें, निश्चित ही सफलता मिलने वाली है। विरोधी पक्ष हावी होगा लेकिन आपका अहित नहीं कर पाएगा, क्योंकि सितारे आपके पक्ष में है, भगवान की कृपा आप पर बनी हुई है। आपको बार बार ये भी सलाह दी जा रही है कि अपने क्रोध व आवेश पर काबू रखिए, जल्दबाजी मत कीजिए और ज़्यादा उत्साह से बना बनाया काम जो है वो बिगड़ सकता है, इसलिए ज़रा नॉर्मल तरीके से काम कीजिएगा। इसी के साथ ही पारिवारिक सुख शांति भी आपकी प्रभावित हो सकती है, तो ज़रा ध्यान रखिए, काम मत बिगाड़िए और हाँ, नॉर्मल तरीके से, सब्र से, संतोष से हर एक काम को धीरे धीरे करते जाइएगा। तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की बिजनेस और करियर की। तो बिजनेस और करियर में आज नौकरी में हल्की फुल्की परेशानियां देखने को मिल सकती है, लेकिन आपके विवेक से हल भी निकल लेंगे, हल निकाल लेंगे आप आसानी से। बिजनेस में विस्तार की योजना को गंभीरता से लीजिए, ज़रा सी लापरवाही से धन से रिलेटेड नुकसान हो सकता है, इसलिए जो है पहले सोच लें, विचार लें, कई जगह से पूछें कि काम जो है वो ठीक है, विस्तार करें, इसको बढ़, इसका जो अपने जो आप काम कर रहे हैं उसका दायरा बड़ा करें। बड़े स्केल पर अगर काम करना चाहते हैं तो सलाह लेना आज के दिन बेहद ज़रूरी है, वरना नुकसान हो सकता है। इसी के साथ ही आज किसी नए प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने के लिए संसाधन जो है आसानी से मिल पाएंगे आपको। अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो वो भी मिलेगा। नौकरी में स्थिरता की बस कमी रहने वाली है, जैसा कि मैंने पहले कहा था। आज अपना पूरा जोर मार्केटिंग और काम के प्रमोशन में लगा दीजिए। एक निश्चित रणनीति बनाकर काम करने से सफलता की संभावनाएं बढ़ सकती हैं आपकी। नौकरी में बॉस व अधिकारी आपके काम से संतुष्ट हो सकते हैं और कुछ पद उन्नति की भी संभावनाएं भी बन रही है।
इसी के साथ साथ जो है आज बिजनेस में जो है काफ़ी हद तक लाभ देखने को मिल सकता है। और हाँ, याद रखिए कि इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप सोच विचार ज़रूर कीजिएगा। कार्य क्षेत्र में आज अपने काम पर फोकस भी बनाए रखना होगा। किसी की बातों में बहुत ही ज़्यादा प्रभावित मत होइएगा, कोई आपका अपना ही आपका फ़ायदा उठाकर आपका नुकसान करेगा और खुद अपना काम बना लेगा, तो ज़रा आप इस चीज़ पर ध्यान दीजिएगा। बात करते हैं और आगे बढ़ते हैं लव लाइफ की तरफ। तो पति पत्नी में आज आपसी तालमेल सामंजस्य बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। घर के वरिष्ठ सदस्य के प्रति सेवा भाव का प्रतिफल उनकी शुभकामनाओं के रूप में आज आपको प्राप्त हो सकता है। प्रियजनों के साथ किसी बात को लेकर थोड़ी बहुत अनबन आज हो सकती है, ऐसे सितारे कहते हैं, जिसके चलते जो है रिश्तों में कटुता आना स्वाभाविक है। याद रखिए, किसी से लड़ाई झगड़ा मत कीजिए, बल्कि आपसे प्यार बनाए रखिएगा। प्यार ही तो है भगवान का एक बहुत ही खूबसूरत तोहफा, प्यार से काम लीजिएगा। आज व्यस्तता के बावजूद आपका परिवार आपकी प्राथमिकता रहेगी। पति पत्नी में कुछ गलतफहमियां उभर रही हैं, लेकिन समय रहते उनका निवारण कर लीजिए, वरना बहुत नुकसान हो सकता है। वहीं आज रिश्तों में बहस से बचना होगा, जैसा कि अभी बात की, और किसी मामले को इतना भी तूल मत दीजिएगा कि विवाद का रूप ले ले, बल्कि जो भी बातें हैं ज़रा नॉर्मली कीजिए और पुरानी बातों को मत उखाड़िएगा, गड़े मुर्दे मत उखाड़िए, बल्कि जो अभी जो प्रेजेंट टाइम चल रहा है उसको देखिए, उन्हीं को चीज़ों को संभालिए और आपसे प्रेम स्वभाव रखिएगा। उन्हें ज़रा आज रोमांटिक डिनर पर लेकर जा सकते हैं, तो आपके दोनों के बीच की जो बॉन्डिंग्स हैं बहुत ही बढ़िया बनती नजर आएंगी। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं आज की हेल्थ के बारे में। तो हेल्थ आपकी कहती है कि स्किन से रिलेटेड किसी तरह का इन्फेक्शन होने की संभावनाएं बन रही हैं। बदलते मौसम से सावधानी रखना होगा, बुखार हो सकता है, साथ ही व्यसनों से दूर रहिएगा। आज आपके लिए समय बढ़िया है, सेहत का भरपूर मात्रा में लाभ मिलेगा। साथ ही में आज आपको सिर में दर्द भी हो सकता है, नींद पूरी कर लीजिए, सिर दर्द अपने आप ठीक होती चली जाएगी। मौसमी बीमारियों से सतर्क रहना होगा, जैसा कि मैं कह रही हूँ। अपने खाने पीने की चीज़ों पर भी और दिनचर्या पर आपको एकदम से सुव्यवस्थित करना होगा, बैलेंसिंग बना के रखनी होगी। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के जो है विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको अपने इष्ट देव के मंत्रों का सबसे पहले वो जाप करना है। इसी के साथ ही अगर आप घर में जो है कोई हलवा बनाकर अपने इष्ट को चढ़ाते, भोग लगाते हैं तो बहुत अच्छा होगा। साथ ही साथ में आज जो कबाड़े का सामान है घर में से निकाल दिए, वो नेगेटिव ऊर्जा है तो उसको दूर करेंगे, नेगेटिव ऊर्जा अपने आप दूर हो जाएंगी और काम बनते नजर आएंगे। और हाँ, याद रखिए कि टूटा शीशा तो मत रखिएगा बिल्कुल भी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।